नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी को अपने ही चैनल Govt information पर। तो दोस्तों आज मैं बताने वाला हूँ मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना। ये योजना है क्या और बेसिकली आप यहाँ से कैसे इसका बेनिफिट ले सकते हैं। तो ये जो योजना है ये लड़कियों के लिए योजना है। अगर आपके घर में कोई लड़की है और अगर एक से दो साल के बीच में है तो आपको यहाँ से रजिस्टर कर देना है। और अगर आपके घर में लड़की अगर टेन क्लास की शिक्षा पार कर चुकी है तो भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, और अगर ग्रेजुएट कर ली है तो भी आप यहाँ से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। ये तीन मेथड से आपको यहाँ से योजना का लाभ मिलने वाला है। तो आज मैं बता रहा हूँ ये बिहार के लिए है। तो बिहार का जो मुख्यमंत्री है उन्होंने बाल विवाह को रोकने के लिए ही इस योजना को लॉन्च किया गया है। तो इस योजना से आपको कैसे फ़ायदा मिलेगा, तो देखिए, अगर आपके घर में कोई बच्ची है, अगर एक से दो साल के बीच में है, तो अगर आप यहाँ से रजिस्ट्रेशन कर देते हैं कन्या उत्थान योजना के तहत तो आपकी लड़की को पाँच हज़ार रुपये मिलते हैं। और अगर आपकी लड़की टेन क्लास की शिक्षा पार कर चुकी है तो आपको यहाँ से दस हज़ार रुपये मिलते हैं। और अगर आपकी लड़की ग्रेजुएट यानी कि डिग्री पास पार कर चुके हो तो आपको यहाँ से पच्चीस हज़ार रुपये मिलते हैं। तो इस तरह का योजना है। तो कैसे आपको यहाँ से ऑनलाइन आवेदन करना है तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले आपको दोस्तों इस पेज पर आना होगा, देख सकते हैं जिसका नाम है आंगन। तो इस पेज पर आप कैसे आओगे, तो सबसे पहले अगर आपके पास एक मोबाइल है तो आपको यहाँ से एक ब्राउज़र को ओपन करनी है। उसके बाद आपको यहाँ पर टाइप करनी है आई सी डी और उसके बाद लिखना है ऑनलाइन, ठीक है। उसके बाद आपको सर्च पर क्लिक कर देनी है। सर्च पर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने जो पहला वाला ऑप्शन आ रही है जहाँ पर दिख रही है कि आंगन, तो आपको यहाँ पर इसको क्लिक करनी है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने यहाँ पर जो वेबसाइट है आई सी डी एस की आपके सामने खुलकर आती है और आपको यहाँ पर दिखाई मिल रही है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर दिखाई मिल रही है कि एक आंग, ऑनलाइन प्रपत्र भरने के लिए यहाँ पर क्लिक करें। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर क्लिक करनी है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने यहाँ पर ई कल्याण का जो कन्या उत्थान योजना जो बिहार गवर्नमेंट की तरफ से यहाँ पर जारी की गई है, आपको यहाँ पर देखने को मिलता है ये फॉर्म। इस फॉर्म को आपको पूरी तरह से फिलअप करना है। तो इस फॉर्म को आपको कैसे फिलअप करना है तो चलिए मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर दिख रही है जहाँ पर है वित्तीय वर्ष, तो यहाँ पर आपको बीस इक्कीस जो वर्ष से आपको यहाँ पर सेलेक्ट रहने देना है, क्योंकि अभी ये जारी है और यहाँ से भी अप्लाई हो रही है। कुछ दिनों के बाद यहाँ से ये कन्या उत्थान योजना बंद हो जाएगा, इसलिए बहुत जल्द आप यहाँ से इसको ज़रूर फॉर्म को फिलअप कर दें। तो चलिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो उसके बाद आपको यहाँ पर दिख रही है योजना, तो आपको यहाँ पर योजना पर क्लिक करनी है और क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पर दो योजनाएँ दिख रही है, जैसे कि मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना जीरो से एक साल। अगर आपकी लड़की जीरो से एक साल के बीच में है तो आपको पहला वाला पर क्लिक करना है, और अगर आपकी लड़की एक से दो साल के बीच में है तो आपको यहाँ दूसरे वाले पर टिक करनी है। ये बिहार के लिए है, आपको यहाँ से माइंड में रखना है कि आप झारखंड से हो या फिर यूपी से हो तो आप इसे अप्लाई नहीं कर सकते हैं, जो बिहार के हैं वही अप्लाई कर सकते हैं।
उसके बाद आपको यहाँ पर दिख रही है ज़िला, तो आपको यहाँ पर बिहार का जो भी डिस्ट्रिक्ट है आपको यहाँ से अपना ज़िले को सिलेक्ट कर लेनी है, ठीक है। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर दिख रही है कि परियोजना है, तो परियोजना आपको यहाँ से ऑटोमेटिक ले लेता है, या फिर आपका जो परियोजना है जो आपका ब्लॉक है आपको यहाँ पर सिंपली यहाँ पर सिलेक्ट कर लेनी है, ठीक है। तो सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर दिख रही है क्षेत्र का प्रकार, आप किस क्षेत्र से रहते हैं आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है कि शहर से रहता हूँ या फिर ग्रामीण से, तो आपको यहाँ पर सिलेक्ट करनी है। यहाँ पर सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर दिख रही है पंचायत, तो आपको यहाँ पंचायत पर सेलेक्ट करनी है। और आपका जो ग्राम पंचायत आता है, जिस ग्राम पंचायत से बिलोंग्स करते हैं रहते हैं, सिंपली आपको ग्राम पंचायत को यहाँ पर क्लिक कर लेनी है। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे आना है और आपको यहाँ पर दिख रही है व्यक्तिगत विवरण, यानी कि आपके आधार कार्ड में आपकी मम्मी का या फिर पिता का क्या नाम है आपको यहाँ पर ये लिखनी है। जैसे कि आपको यहाँ पर दिख रही है आधार नंबर माता का, तो जो भी बच्ची है उसका माँ का आधार कार्ड का नंबर आपको यहाँ पर फिलअप करनी है। उसके बाद यहाँ पर माँ का जो नाम है आपको यहाँ पर लिख देनी है। इंग्लिश में लिखने के बाद आपको यहाँ पर ऑटोमेटिक हिंदी में ले लेता है। यहाँ पर देखो ऊपर में एक वर्ड लिखी है जहाँ पर है टैक्स बोर्ड में नाम दर्ज कराने के बाद टैक्स बोर्ड के बाहर क्लिक करें तो नाम ऑटोमेटिक हिंदी में सिलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर आधार नंबर डालना है। जिस बच्ची का आप यहाँ से रजिस्ट्रेशन करवा रहे हैं उसका आधार नंबर आपको यहाँ पर डालना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर डालने के बाद यहाँ पर शिशु का जो नाम है आधार कार्ड में आपको यहाँ पर लिखनी है। लिखने के बाद आपको यहाँ वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करनी है तो ऑटोमेटिक ये वेरीफाई कर लेता है। वेरीफाई कर लेने के बाद आपको यहाँ पर नीचे दिख रही है जहाँ पर है आंगनबाड़ी केंद्र संख्या कोड। आपके नज़दीक का जो आंगनबाड़ी संख्या का कोड है आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करनी है और क्लिक करने के बाद आपके आंगनबाड़ी के जो कोड्स है आपके सामने आ जाएंगे। बस आपको आधार नंबर डालने के बाद ही आता है, तो मैं यहाँ मैं यहाँ पर अभी सिलेक्ट नहीं किया हूँ इसलिए अभी नहीं आ रहा है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिख रही है कि शिशु का नाम आधार कार्ड के अनुसार आपको यहाँ टाइप करनी है अंग्रेज़ी में, ठीक है। जो भी आपके बच्ची का है, बच्ची का आधार कार्ड में जो हिंदी में नाम लिखा हुआ आपको यहाँ पर इस बॉक्स में हिंदी में टाइप करनी है। उसके बाद शिशु का नाम फिर से आपको यहाँ पर हिंदी में टाइप करनी है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको लिख रही है पिता का नाम, अपने पिताजी का क्या नाम है, जो बच्ची का है पिता का क्या नाम है, आपको इस बॉक्स में हिंदी में आपको लिखनी है। उसके बाद फिर से पिता का नाम यहाँ पर दिख रही है, जो घर में बुलाते हैं जो भी नाम है आपको ही सेम टू सेम नाम डाल देना है, अदर नाम नहीं डालना है। उसके बाद यहाँ पर दिख रही है माता का नाम अंग्रेजी में फिर से आपको यहाँ पर लिखनी है। उसके बाद यहाँ पर आपको डालनी है माता का नाम फिर से हिंदी में आपको डालनी है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर दिख रही है कि शिशु का जन्म तिथि, यानी कि जो बच्ची है उसका जन्म का कौन सा डेट में हुआ था, आपको इस बॉक्स में इसको फिलअप करनी है। उसके बाद यहाँ पर दिख रही है कि संपूर्ण टीकाकरण पूर्ण होने की तिथि, जो बच्चे का टीकाकरण हो चुका है संपूर्ण, तो आपको यहाँ पर इसकी डेट डाल देनी है, किस डेट को संपूर्ण पूरी तरह से टीकाकरण हो चुका था, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर नीचे दिख रही है जहाँ पर है श्रेणी, तो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है अपना कौन सा कास्ट में आता है, जनरल, ओबीसी, एसटी, एससी या फिर ईबीसी या फिर बीसी, ठीक है। आप किसी भी कास्ट में रहते हो आपको यहाँ पर इसको सिलेक्ट कर लिए हैं। ये सभी कास्ट के लिए अवेलेबल है, ठीक है।
और माता की मृत्यु होने की स्थिति, अगर आपके माता की कोई मृत्यु हो चुकी है तो आपको यहाँ पर टिक मार्क करनी है और टिक मार्क करने के बाद यहाँ पर जो नीचे बॉक्स का आपको फिलअप करनी है, तो आपको इस बॉक्स को छोड़ देना है, ठीक है। नहीं, जिसका माता का मृत्यु हो चुका है वही इसको अप्लाई करेंगे। उसके बाद नीचे आपको यहाँ पर दिख रही है मोबाइल नंबर, तो मोबाइल नंबर आपको फिलअप कर देनी है, ठीक है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर दिख रही है बैंक का विवरण। बैंक का विवरण में यहाँ पर देख सकते हैं जहाँ पर है बैंक खाता का संख्या, तो बिहार के यहाँ पर माता या पिता का बैंक खाता नंबर दे सकते हैं। अगर बच्ची का खाता है तो आप यहाँ से उसका नंबर डाल देना है, ठीक है। तो अगर बच्ची का खाता नंबर नहीं है तो अपने माता का या पिता का, तो माँ का ही जो आधार बैंक अकाउंट का डिटेल्स है आपको यहाँ पर फिल कर देनी है और यहाँ से बैंक अकाउंट का जो आईएफएससी कोड है डाल देनी है। उसके बाद यहाँ पर बैंक का नाम, तो बैंक का नाम आपको यहाँ पर सेलेक्ट करनी है, किस बैंक आपका है तो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेनी है। सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे आता है और नीचे आने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर एक नंबर दी गई जहाँ पर माता पिता की मृत्यु होने की स्थिति में पिता का आधार नंबर एवं बैंक खाते की विवरण उपलब्ध कराएँ, ठीक है। तो आपको यहाँ पर एक चीज़ आपको यहाँ पर दे रखी है जहाँ पर जन्म प्रमाण पत्र अपलोड करें, तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट पर क्लिक करनी है और जो बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र है आपको सिंपली यहाँ से अपलोड करनी है। अपलोड दे सकते हैं जहाँ पर जेपीजी और पीडीएफ के रूप में अपलोड कर सकते हैं। बस तीन सौ के बी का अपलोड फाइल्स यहाँ पर एक्सेप्टेबल है। नीचे आपको दिख रही है कि माँ के साथ बच्ची के तस्वीर को अपलोड करें, तो जो बच्ची है बच्ची को अपनी माँ को लेकर एक फ़ोटो खींच के आपको यहाँ से अपलोड कर देनी है और फोटो का जहाँ देख सकते हैं दो सौ के बी तक अपलोड करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर मूलभूत रिकॉर्ड पर सेव करें। आपको यहाँ पर सेव कर देने के बाद आपका जो ये फॉर्म है गवर्नमेंट के पास चली जाती है। उसके बाद आपका एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिलता है, उस रजिस्ट्रेशन नंबर को आपको सेव करके रख लेना है और उसके बाद चेक करते रहना है कि आपको यहाँ से वेरीफाई हुआ है कि नहीं। कुछ दिनों के बाद आपका जो फॉर्म है वेरीफाई हो जाता है। उसके बाद आपके खाते में जो अकाउंट है पैसे पाँच हज़ार रुपये आपके खाते में भेज दिया जाता है। तो ये बिहार के लिए है, तो जिन लोग अभी तक अप्लाई नहीं किया है तो अप्लाई ज़रूर से ज़रूर कर दे ताकि आप ही को फ़ायदा मिलने वाला है। तो इसी तरह मिलते हैं और नई वीडियो के साथ, तब तक बने रहे इस चैनल के साथ। Thank you, take care, bye bye.